त्राहिमाम त्राहिमाम त्राहिमाम, कोरोना से मचा हाहाकार, जनता ऑक्सीजन के लिए दिखी लाचार। नमस्कार, मैं हूं गोहित कौशिक और स्वागत है आपका the hind warrior news में। भारत में कोरोना का आंकड़ा एक करोड़ छिहत्तर लाख से अधिक पहुंच गया है। वहीं आपको बता दें कि रोजाना तीन लाख से अधिक मामले भी सामने आ रहे हैं, जिसके चलते जनता बुरी तरह लाचार है और मृत्यु का दर भी बढ़ता ही जा रहा है। अब सोचना ये है कि थाली बजाएं या दिया जलाएं। वहीं बात करें अगर हम हरियाणा राज्य की तो चार लाख पैंतीस हज़ार आठ सौ तेईस मामले सामने आए हैं, जिसमें से एक लाख से अधिक गुरुग्राम जिले के हैं। एक के बाद एक मृत्यु होने से लाशों का ढेर लग चुका है। वहीं जब इस बारे में हरियाणा के सीएम से बात करी गई तो उनका कहना ये था कि ये वक्त मौतों के आंकड़ों पर ध्यान देने का नहीं, अब जिसकी मौत हो गई वो हमारे शोर मचाने से जिंदा नहीं होगा।
सरकार का ये संकट आया है, इस संकट में हमको डाटा के साथ नहीं खेलना है। हमको लोगों का कैसे स्वास्थ्य ठीक हो, कैसे उनको हम राहत पहुंचा सकें, सारा ध्यान हमारा सब उधर ही होना चाहिए। अब जिसकी डेथ हो गई है वो वापस हमारे शोर मचाने से जीवित होता नहीं है। हम हर समय।
और इस बात को सुनकर लोगों का कहना ये है कि वारी खट्टर की खटारा सरकार, ये तो वही बात हुई, वारी सरकार तेरी अलग ही माया, हाथ जोड़कर पहले वोट पाया फिर जनता को ठेंगा दिखाया। हॉस्पिटल में लोग लाचार हैं, शमशान में लगा लाशों का अंबार है। हमारा सवाल सरकार से बरकरार है कि जब साल भर का लॉकडाउन लगा दिया था तो तैयारी क्यों नहीं की गई। एक तरफ इलेक्शन का शोर है, नहीं पता कौन ऑक्सीजन चोर है। ये सारे सवाल सरकार से बरकरार रहेंगे जब तक लोगों को सहायता नहीं पहुंचती, क्योंकि लोग ऑक्सीजन के लिए त्रस्त हैं। जगह-जगह से खबरें आ रही हैं कि लोग ऑक्सीजन की कमी से मर रहे हैं। दिन प्रतिदिन मौतों का आंकड़ा सिर्फ ऑक्सीजन की कमी से ही बढ़ता चला जा रहा है। हमारा आप सभी से अनुरोध है, इस महामारी को हम सब मिलकर हरा सकते हैं। मास्क ज़रूर पहनें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ज़रूर करें, साथ ही समय-समय पे हाथ धोते रहें। ऐसे ही बड़ी तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।